आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello everyone, इस क्वेश्चन में गिवन है fill in the blanks. Okay, ये हमें एक्सप्रेशन गिवन है, इसमें कुछ ब्लैंक्स है, we have to fill these. Okay, so पहले एक्सप्रेशन को लिख लेते हैं four upon thirty two. Okay, it is equals to one upon, okay blank कैसे लिखे, इसको वेरिएबल ले लेते हैं, इसे एक्स ले लेते हैं। ओके, ये वैल्यू एक्स ले लेते हैं, इक्वल्स टू ये हो जाएगा y upon forty. Okay, so how will find these value? पहले हम इन दोनों वैल्यू को इक्वेट कर लेते हैं बिकॉज ये दोनों वैल्यू इक्वल है। ओके, फिर हम क्या करेंगे, then we will equate first and last value. Okay, because सारी वैल्यू आपस में इक्वल है, सो हम किसी को भी किसी के इक्वल लिख सकते हैं। Okay, so let's write here four upon thirty two equals to one upon x, ये हम लिख लेंगे। और फिर दूसरी वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए what will write four upon thirty two, और ये इसके भी इक्वल है, सो इसे हम कैसे लिख लेंगे, equal to y upon forty. Okay, so यहाँ से हमारे पास एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएंगी। Okay, so what will do, cross multiply, so four multiply x and three thirty two multiply one, so इसे लिख लेते हैं four multiply x equals to thirty two multiply with one. So ये क्या हो जाएगा फोर एक्स और ये क्या हो जाएगा थर्टी टू। सो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी थर्टी टू, यहाँ फोर मल्टीप्लाई में था तो इस साइड डिवाइड में आ जाएगा, we know this. Okay, four multiply eight होता है thirty two, so value of x is what, value of x is eight. Value of x आ गई, वैल्यू ऑफ वाई निकाल लेते हैं, अगेन क्रॉस मल्टीप्लाई, सो ये क्या हो जाएगा फोर मल्टीप्लाई फोर्टी और इस साइड क्या हो जाएगा this will be thirty two multiply with y. So four multiply four क्या होता है सिक्सटीन, जीरो है तो जीरो लगा देंगे, equals to thirty two y. So y की वैल्यू क्या हो जाएगी थर्टी टू मल्टीप्लाई में था तो दूसरी साइड क्या हो जाएगा, it will be in division. Okay, one sixty upon thirty two. So let's cancel the values, यहाँ वैल्यू कैंसिल होंगी, four multiply four is sixteen, zero है तो जीरो लगा दिया, four multiply eight is thirty two. Okay, eight multiply five forty होता है, सो वाई की वैल्यू क्या आ गई, वाई की वैल्यू आ गई फाइव। सो एक्स की वैल्यू एट, वाई की वैल्यू फाइव, तो लिख लेते हैं ये हमारा एक्स था, यहाँ पे हमने एक्स लिया था, you can see this was x. X की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास एट, सो यहाँ पे एट लिख लेते हैं। ओके, यहाँ पे वाई था, you can see this position was for y, y की वैल्यू क्या आई है फाइव, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम five. Okay, so this is our required answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।